जैश्री राम आप सभी को हमारी मन का रमायन समापत होने के बाद आज मैं आ गई हूँ दिवाली पर लक्ष्मी पूजन की कहानी लेकर दिवाली पर हम सभी लक्ष्मी पूजन करते हैं पर क्या हम जानते हैं कि लक्ष्मी पूजन किया क्यों जाता है अगर नहीं तो इस वीडियो को जरूर देखना एक बार की बात है माता लक्ष्मी अपने महा लक्ष्मी स्वरूप में इंद्र लोक में वास करने पहुंची माता की शक्ती से देवताओं की भी शक्ती बढ़ गई इससे देवताओं को अभिमान हो गया कि अब उन्हें कोई पराज़त नहीं कर सकता एक बार इंद्र अपने एरावत हाती पर सवार होकर जा रहे थे उसी मार्ग से रिशी दुर्वासा भी माला पहन कर गुजर रहे थे प्रसन होकर रिशी दुर्वासा ने अपनी माला फेक कर इंद्र के गले में डाली लेकिन इंद्र उसे सभाल नहीं पाए और वो माला एरावत हाती के गले में पढ़ गई हाती ने सिर को हिला दिया और वो माला जमीन पर गिर गई इससे रिशी दर्वासा नाराज हो गए और उन्होंने श्राप दे दिया कि जिसके कारण तुम इत्ता अहंकार कर रहे हो वो पाताल लोक में चली जाएगी इस श्राप के कारण माता लक्ष्मी पाताल लोक चली गई लक्ष्मी के चले जाने से इंद्रव अन्य देवता कमजोर हो गए और दानव मजबूत हो गए तब जगत के पालनहार नारायण ने लक्ष्मी को वापिस बुलाने के लिए समुद्र मन्फन करवाया देवताओं और राक्षसों के प्रयाज से समुद्र मन्फन हुआ तो इसमें कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रियोधशी के दिन भगवान धन्वंत्री निकले इसलिए इस दिन धन्तेरस मनाई जाती है और अमावस्या के दिन लक्ष्मी बाहर आई इसलिए हर साल कार्तिक मास की अमावस्या पर माता लक्ष्मी की पूजा होती है इसलिए कार्टिक मास की अमावस्या पर दिवाली मनाई जाने लगी इस दिन पहले लक्ष्मी पूजन होता है इसके बाद दिवाली की खुशी में घर को दीपक से रोशन किया जाता है उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी कल की वीडियो में हम ये जानेंग कि लक्ष्मी पूजन में लक्ष्मी मा के साथ विश्नु जी की जगह गनपती जी क्योंग राजमान होते हैं तो बने रहे हमारे साथ